एक दिन मेरी बेटी सोनिया ने मुझे फोन करके कहा कि उसे कुछ सहायता चाहिए और मुझे कुछ दिन उसके घर आना पड़ेगा। उसकी बात सुनकर मैं तुरंत उसके घर के लिए निकल पड़ी। जब मैं उसके घर पहुंची तो मेरे जमाई दामाद रोहित ने बड़े गर्मजोशी से मेरा स्वागत किया। उसने मुझसे बहुत अच्छे से बात की और मेरे आराम का ख्याल रखा। ये बदलाव मुझे थोड़ा अजीब लगा क्योंकि पहले वह इतना खास ध्यान नहीं देता था। रात के समय लगभग आधी रात को अचानक रोहित मेरे कमरे में आ गया। वह चुपचाप मेरे बिस्तर के पास बैठ गया और धीरे धीरे मेरी चादर को हाथ से छूते हुए बोला, आंटी, अब सोनिया बहुत थक चुकी है। अब आप ही हैं जो मुझे खुश रख सकती हैं। इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाती, उसने मुझे कोई मौका नहीं दिया। पूरी रात सुबह तीन बजे तक वह कमरे में ही रहा। मेरा नाम नीरा है और सोनिया मेरी बेटी है। रोहित सोनिया का पति एक निजी कंपनी में काम करता है। सोनिया भी एक बड़ी कंपनी में काम करती है और इतनी व्यस्त रहती है कि उसे घर के कामों के लिए समय नहीं मिल पाता। एक दिन सोनिया ने मुझसे कहा, माँ, आपके हाथ की बनी आलू की सब्जी मुझे बहुत पसंद है, क्या आप बना सकती हैं? मैंने तुरंत सब्जी बना दी और दोनों सोनिया और रोहित ने बड़े चाव से वह खाना खाया। हालांकि रोहित का व्यवहार इन दिनों कुछ अजीब सा लग रहा था, लेकिन मैंने इस बात को नजरअंदाज कर दिया। कुछ दिन और बीत गए, लेकिन रोहित का व्यवहार लगातार अजीब होता जा रहा था। वह हर समय मेरा ख्याल रखने का बहाना ढूंढता और जब सोनिया घर पर नहीं होती तो वह और भी ज्यादा करीब आने की कोशिश करता। मैंने खुद को असहज महसूस करना शुरू कर दिया। एक दिन दोपहर के समय जब सोनिया ऑफिस में थी, रोहित फिर से मेरे कमरे में आ गया। इस बार वह और खुलकर बात करने लगा और कहने लगा, नीरा आंटी आप ही हैं जो अब मुझे समझ सकती हैं। सोनिया पहले जैसी नहीं रही, वह अब मुझे उतना समय नहीं देती। उसकी बातें सुनकर मेरा दिल बहुत घबराया क्योंकि यह स्थिति बिल्कुल ठीक नहीं थी। मैंने समझदारी से काम लेते हुए रोहित को साफ साफ मना कर दिया और कहा, रोहित, तुम गलत कर रहे हो। मैं तुम्हारी सास हूँ और ये बातें बिल्कुल अनुचित हैं। रोहित मेरी बात सुनकर थोड़ी देर के लिए चुप हो गया, लेकिन उसकी आंखों में कोई पश्चाताप नहीं दिखा। मुझे एहसास हुआ कि ये स्थिति और बिगड़ सकती है, इसलिए मैंने तुरंत एक निर्णय लिया। मैंने उसे कड़ाई से कहा, रोहित, अगर तुमने अब और कोई भी गलत हरकत की तो मैं ये सब सोनिया को बता दूंगी।
ये जो तुम कर रहे हो वह बिल्कुल गलत है और मैं इसे बर्दाश्त नहीं करूंगी। मेरे इस सख्त रुख को देखकर रोहित थोड़ा घबरा गया। वह बिना कुछ कहे कमरे से बाहर चला गया। मुझे समझ में आ गया कि अब और ज्यादा देर करना सही नहीं होगा, इसलिए मैंने उसी दिन रात को सोनिया से बात करने का फैसला किया। जब सोनिया ऑफिस से लौटी तो मैंने उससे कहा, बेटी मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। मैंने उसे पूरे ध्यान से बैठाया और धीरे धीरे उसे सारी सच्चाई बता दी कि कैसे पिछले कुछ दिनों से रोहित का व्यवहार मेरे साथ गलत था और उसने कई बार अनुचित व्यवहार करने की कोशिश की। सोनिया यह सुनकर सन्न रह गई। पहले तो उसे यकीन ही नहीं हुआ, लेकिन मेरे कहने पर उसने समझा कि स्थिति कितनी गंभीर है। उसने तुरंत रोहित से बात करने का निर्णय लिया। जब उसने रोहित से सामना किया तो रोहित ने पहले तो बहाने बनाए, लेकिन फिर उसे भी समझ में आ गया कि अब उससे कोई बचने का रास्ता नहीं है। सोनिया ने सख्त लहजे में उससे कहा, अगर तुमने ये सब फिर से किया तो मैं तुम्हारे खिलाफ सख्त कदम उठाऊंगी। उस घटना के बाद मैंने कुछ दिनों के लिए सोनिया के घर से निकलने का फैसला किया ताकि वह इस स्थिति को खुद संभाल सके। जाते वक्त सोनिया ने मुझे गले लगाकर कहा, माँ मुझे माफ करना, मुझे अंदाजा नहीं था कि रोहित ऐसा करेगा। मैं इस सबको ठीक कर लूंगी। मैंने उसे समझाया कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है और जो कुछ हुआ वह रोहित की गलत सोच का नतीजा था। मैंने उसके लिए अपनी चिंता जताई और उसे ताकतवर बने रहने की सलाह दी। उस दिन के बाद मैंने देखा कि सोनिया ने अपने जीवन में बड़ा बदलाव लाने का फैसला किया। इस घटना ने हमारे रिश्ते को और मजबूत बना दिया और मैं जान गई कि मेरी बेटी अब सही तरीके से अपना जीवन संभाल रही है। इस तरह कहानी का अंत हुआ जिसमें सोनिया ने सही फैसले लिए और गलत व्यवहार का सामना करने का साहस दिखाया। सोनिया ने उस दिन के बाद से अपने जीवन में कुछ अहम बदलाव करना शुरू कर दिया। उसने रोहित से साफ साफ कह दिया कि वह उसे दूसरा मौका सिर्फ इसलिए दे रही है क्योंकि वे दोनों पहले से एक परिवार के सदस्य थे, लेकिन अगर उसने फिर कभी इस तरह का व्यवहार किया तो वह उसे छोड़ देगी और कानूनी कार्रवाई से भी पीछे नहीं हटेगी। रोहित को अब समझ आ गया था कि उसने बहुत बड़ी गलती की है और वह खुद को सही करने की कोशिश करने लगा। हालांकि सोनिया ने अपनी सीमाएं तय कर दी थी। उसने अपने जीवन में एक नई शुरुआत करने का फैसला किया। सबसे पहले उसने अपने काम और निजी जीवन के बीच संतुलन बनाना शुरू किया। वह अब ऑफिस से घर आते ही सारा समय खुद पर और अपनी जरूरतों पर फोकस करने लगी।
उसने इस पूरे घटनाक्रम से यह समझ लिया था कि रिश्तों में पारदर्शिता और सम्मान कितना जरूरी होता है। कुछ महीनों के बाद मैंने देखा कि सोनिया और रोहित के रिश्ते में सुधार हो रहा था। रोहित ने अपनी गलतियों को समझा और अपने व्यवहार में भी बदलाव लाया। वह अब घर के कामों में भी हाथ बंटाने लगा और सोनिया के साथ ज्यादा समय बिताने की कोशिश करता। दोनों ने काउंसलिंग में भी जाने का फैसला किया ताकि वे अपने रिश्ते को बेहतर तरीके से समझ सकें और इसे फिर से मजबूत बना सकें। इसी दौरान मैं भी सोनिया के पास समय समय पर जाती रही और उसकी हिम्मत को देखकर मुझे गर्व होता। उसने रोहित को दूसरा मौका जरूर दिया था, लेकिन अब वह पहले से कहीं ज्यादा मजबूत और आत्मनिर्भर हो चुकी थी। उसने मुझे एक दिन कहा, माँ, आपकी सीख और साथ ने मुझे इस मुश्किल घड़ी में संभाला। अगर आप नहीं होती तो शायद मैं यह सब नहीं कर पाती। मैंने उसे प्यार से गले लगाया और कहा, बेटी, तुमने अपनी ताकत खुद पहचानी। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन असली ताकत तुम्हारे अंदर है। समय बीतता गया और सोनिया ने अपने जीवन में फिर से खुशियां ढूंढ ली। रोहित ने भी अपने जीवन में बदलाव लाकर एक बेहतर इंसान बनने की कोशिश की। दोनों के रिश्ते में अब भरोसा और आपसी सम्मान लौट आया था। इस घटना ने मुझे भी सिखाया कि कभी-कभी मुश्किल हालात हमें और भी मजबूत बना देते हैं। जो रिश्ते सच्चे होते हैं, वे सम्मान और ईमानदारी से ही टिक पाते हैं। और इस तरह एक कठिन दौर के बाद सब कुछ धीरे धीरे फिर से ठीक हो गया। कुछ और समय बीतने के बाद सोनिया और रोहित का रिश्ता और भी स्थिर और परिपक्व हो गया। हालांकि रोहित की गलतियों को पूरी तरह से भुलाया नहीं जा सकता था, लेकिन सोनिया ने यह सीख लिया था कि अपने आत्मसम्मान और अधिकारों के साथ कोई समझौता नहीं करना चाहिए। इस अनुभव ने सोनिया को मानसिक रूप से और अधिक मजबूत बना दिया। उसने अपनी सीमाएं तय कर ली थी और अब वह अपनी आवाज को दबाने वाली नहीं थी। उसने अपनी जिंदगी को एक नई दिशा देने के लिए कुछ और फैसले लिए। सबसे पहले उसने अपने ऑफिस में प्रमोशन की तैयारी शुरू की क्योंकि वह अब अपने करियर को और ऊंचाइयों तक ले जाना चाहती थी। एक दिन सोनिया ने मुझे फिर से घर बुलाया। इस बार माहौल बहुत सकारात्मक था। जब मैं उसके घर पहुंची तो रोहित और सोनिया दोनों ने मेरा बहुत गर्मजोशी से स्वागत किया। रोहित का व्यवहार अब पूरी तरह से बदल चुका था। वह अब पहले जैसा नहीं रहा, बल्कि उसने एक जिम्मेदार और विचारशील पति के रूप में अपनी पहचान बनाई। रात को डिनर करते समय सोनिया ने मुझसे कहा, माँ, मैंने एक फैसला लिया है। मैं अब अपनी खुद की कंपनी खोलने का प्लान कर रही हूँ।
मैंने सोचा है कि अब समय आ गया है जब मैं अपनी योग्यता और अनुभव को अपने तरीके से इस्तेमाल करूं। उसकी आंखों में आत्मविश्वास और जोश झलक रहा था। मैंने उसे प्रोत्साहित करते हुए कहा, तुम ये जरूर कर सकती हो सोनिया। मैंने हमेशा देखा है कि तुम में कितनी काबिलियत है। मैं तुम्हारे हर फैसले में तुम्हारे साथ हूँ। रोहित ने भी सोनिया के इस निर्णय का समर्थन किया और कहा, सोनिया, मैं तुम्हारे इस फैसले से बहुत खुश हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम इसमें बहुत सफल होगी। सोनिया ने अपनी नई यात्रा की शुरुआत की। उसने अपना बिजनेस शुरू किया और जल्दी ही उसे सफलता मिलने लगी। वह अब एक स्वतंत्र और सशक्त महिला के रूप में उभर चुकी थी। उसने साबित कर दिया कि मुश्किल समय में भी धैर्य और साहस से सामना किया जा सकता है और अपने सपनों को साकार करने के लिए कभी भी देर नहीं होती। मैं भी इस पूरी यात्रा में सोनिया के साथ रही और मैंने देखा कि कैसे उसने अपने आत्मसम्मान और आत्मनिर्भरता को प्राथमिकता दी। रोहित और सोनिया के बीच का रिश्ता भी अब पूरी तरह से विश्वास और सहयोग पर आधारित हो गया था। इस घटना के बाद हम सबने यह समझा कि किसी भी रिश्ते की असली बुनियाद विश्वास, सम्मान और पारस्परिक समझ पर टिकी होती है। कठिनाइयां हमें तोड़ने के बजाय और मजबूत बना देती हैं, अगर हम सही रास्ते पर डटे रहें। और इस तरह सोनिया ने अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की, जहां वह खुद की मालिक थी और उसने यह साबित कर दिया कि आत्मनिर्भरता ही असली ताकत है। सोनिया का नया व्यवसाय तेजी से उभरने लगा। उसकी मेहनत और समर्पण का परिणाम यह हुआ कि कुछ ही महीनों में उसकी कंपनी ने अच्छा मुनाफा कमाना शुरू कर दिया। वह अब न सिर्फ एक सफल महिला उद्यमी थी, बल्कि अपने कर्मचारियों के लिए प्रेरणा स्रोत भी बन चुकी थी। हर दिन नई चुनौतियों का सामना करना अब उसके लिए रोमांचक हो गया था और वह हर बाधा को एक अवसर के रूप में देखती थी। एक दिन सोनिया ने मुझसे कहा, माँ, मैंने कभी नहीं सोचा था कि जिंदगी मुझे यहाँ तक ले आएगी। रोहित के साथ जो कुछ हुआ वह एक बड़ा झटका था, लेकिन अगर वह घटना नहीं होती तो शायद मैं खुद को इस तरह नहीं खोज पाती। मैंने उसे मुस्कुराते हुए कहा, बेटी, कभी-कभी जिंदगी में आने वाले तूफान हमें वहां पहुंचा देते हैं जहां हमें असल में होना चाहिए। तुम्हारी मेहनत और साहस ने तुम्हें यहाँ तक पहुँचाया है और अब तुम अपने सपनों को अपने हिसाब से जी रही हो। रोहित भी अब बदल चुका था। उसने अपनी पुरानी गलतियों से बहुत कुछ सीखा और सोनिया के प्रति अपनी ईमानदारी और समर्थन को साबित करने की पूरी कोशिश की। उसने खुद को बेहतर इंसान बनाने का संकल्प लिया और यह बात सोनिया ने भी महसूस की। हालांकि सोनिया अब पूरी तरह आत्मनिर्भर थी और किसी पर भी अपनी खुशी या सफलता के लिए निर्भर नहीं थी।
कुछ समय बाद सोनिया और रोहित ने एक और बड़ी खबर साझा की, वे माता-पिता बनने वाले थे। यह खबर सुनकर मेरा दिल खुशी से भर गया। सोनिया ने मुझसे कहा, माँ, मुझे डर था कि जो कुछ हुआ उसके बाद मैं और रोहित कभी उस मुकाम पर नहीं आ पाएंगे, लेकिन अब हम दोनों ने मिलकर अपनी जिंदगी को फिर से एक नई दिशा दी है और मैं इस नई शुरुआत को लेकर बेहद उत्साहित हूँ। बच्चे के आने की तैयारी में दोनों ने मिलकर घर की सजावट और प्लानिंग करनी शुरू कर दी। इस पूरे सफर में मैंने देखा कि रोहित अब पहले से कहीं ज्यादा जिम्मेदार और सहायक पति बन चुका था। उसने सोनिया का हर कदम पर साथ दिया और यह बात सोनिया के दिल को छू गई। अब उनके रिश्ते में पारदर्शिता, सम्मान और भरोसा पूरी तरह से लौट आया था। जब सोनिया ने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया तो परिवार में खुशी का माहौल छा गया। वह पल हमारे परिवार के लिए बेहद खास था। मैंने अपने पोते को गोद में लिया और सोनिया की ओर देखा जो अब एक मां के रूप में अपने नए सफर की शुरुआत कर रही थी। उसकी आंखों में वही आत्मविश्वास और खुशियों की चमक थी जो उसने खुद की पहचान बनाने के दौरान हासिल की थी। सोनिया ने मुझसे कहा, मां, मैंने तुमसे बहुत कुछ सीखा है। तुमने हमेशा मुझे सिखाया कि आत्मसम्मान और आत्मनिर्भरता से बड़ी कोई चीज नहीं होती। आज मैं जो कुछ भी हूँ वह तुम्हारी वजह से हूँ। मैंने उसे प्यार से गले लगाया और कहा, बेटी, तुमने अपने सफर में जो भी मुश्किलें झेली वो तुम्हें एक मजबूत और साहसी इंसान बनाने के लिए थी। अब तुम्हारे पास सब कुछ है, एक सफल करियर, एक प्यारा परिवार और सबसे जरूरी खुद पर विश्वास। इस नए सफर में सोनिया ने खुद को एक सशक्त, आत्मनिर्भर और खुशहाल महिला के रूप में पाया। उसने यह साबित कर दिया कि जिंदगी की हर चुनौती हमें और बेहतर बनाने के लिए होती है, बशर्ते हम उससे डरने के बजाय उसे स्वीकार करें और उससे सीखें। सोनिया का सफर अब सिर्फ उसकी नहीं था, बल्कि वह अब अपने बेटे और परिवार के साथ एक नई शुरुआत कर रही थी, जहां प्यार, सम्मान और आत्मसम्मान ने एक नई पहचान बनाई थी। और इस तरह एक कठिन दौर के बाद सोनिया ने अपनी जिंदगी में न सिर्फ सफलता हासिल की बल्कि अपने परिवार और खुद के लिए एक नई शुरुआत भी की।